क्या हो यह दि आपको पता चले कि आपने जो LG का TV लिया है वो फेक है जी हाँ दोस्तों कई बार जाने अन जाने हम लोग मार्केट जाते हैं और जो है वहां से टीवी पर्चेस करके लिया आते हैं और कुछ समय बाद हमें पता रखता है कि जो हमने LG ब्रैंड का टीवी लिया है वह आपका जो है फेक है यानि कि वो रियल प्रोडेक्ट नहीं है और जो प्रोडेक्ट नहीं है आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे दोस्तों नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है गोविंद और आप देख रहे हैं GSP Tech दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे बताया और आप इस वीडियो के थमनिल में भी देख चुके हैं यदि आपके पास LG का Smart TV है और आपको नहीं पता है कि यह TV रियल है या फेक है उसे जानने का एक बहुत ही आसान सा तरीका है जिसकी मदद से आप जान पाएंगे कि आपका यह TV रियल है या फेक है दोस्तों अक्सर होता यह है कि हम बजार में जाते हैं एक बार टीवी पर्चेस करके लिए आते हैं कई बार जो है दुकान दर हम यह बताता है कि हमें यह आपको ओरिजिनल ब्रैंड का टीवी है बट कुछ जो है साइकंड कॉपी कह लिज कर रहे हैं तो बहुत ही आज़ानी से बहुत ही कम यानि के हाथ साथ तीन मिनिट के अंदर जो है आप यह जान सकते हैं कि आपका टीवी जो है रियल है या फेक है जिसकी मदद से आप जान पाएंगे LG का मॉडल नंबर उसके अरावा उसका सीरेल नंबर और उसमें जो सौफियर का वर्दन चलना है यह तीनों ही जानकर यह आपको जो है सिंगर टैप में मुदना जाला जाएंगी तो उसके लिए इस वीडियो को अं तक देखिएगा दोस्तों आपको पूरी वीडियो देख देखते हैं कि किस तरीके से हमें यह इस्तमाल करके देखना है तो यह है दोस्तों LG का LED TV आप इसमें देख सकते हैं यह TV है और इस रिमोट पे जो है यह वाइस के बटन के ओपर म्यूट का बटन दिया हुआ है इसको हम जो है लगाता तीन चार बार प्रेस करेंगे और यह पे जो है select the menu आ रहा है जिसमें कि आप देखेंगे इसका model number 37 जो है इसका serial number वो यहाँ पे mention किया गया है दोस्तों तो यह जो है बहुत ही easy trick है जिसकी मदद से आप कोई भी LG के TV में यह पता कर सकते हैं कि वो real है या fake है क्योंकि यह TV real होगा तब ही जो है उसमें आपको उसक यह number नहीं दिखाई देगा यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है सिर्फ mute का button आपको जो है 3-4-5 बाद लगबग प्रेस करना है और लगातार उसे प्रेस करने के बाद जो है टिप टिप करके आप प्रेस कर सकते हैं और प्रेस करने के बाद आप देखेंगे कि जो है वहाँ पर आपको यह आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका model number LED TV का और यही model number उसमें भी आपको दिखाई देता है और वहीं मैं आपको दूसरा एक और LED में यह करके दिखाता हूँ क्योंकि जरूरी नहीं है यह एक ही model में होता हो तो इसलिए मैंने आपको दूसरे model म भी same यही करके दिखाया है इस बार मैंने 43 इंच का model select किया था और 43 इंच के model में आप यह देख सकते हैं कि यहाँ पर भी same वही चीज़ दिखाई दे रही है इसके अलावा जो है मैं आपको इसको बड़े टीव में यानि 55 इंच के टीव में भी एक बार करके दिखाता और इस पर ही मैं आपको करके दिखाता हूँ same process और यहाँ पर भी आप देखेंगे कि किस तरीके से इसका serial number यहाँ पर भी show होने लगा है तो आप दोस्तों यह देख सकते हैं कि इसमें software version serial number और model number यह तीनों ही आपको single tab में मतलब एक तरीके से within 3 seconds आप इसे देख पाएंग और अगर बढ़िया लगी है तो लाइक कर दें और साथी साथी चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों इसी तरीके की टाक लेटिड वीडियो उसक्लिए मैं आप से मिलता हूँ next वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबा